जब आप स्टार बनोगे तो मैं आपके साथ पहली सेलफी लूँगा नसीम भी स्टार है लेकिन आप भी स्टार है क्योंकि नसीम की तरह आप में भी टैलेंट है ये कहानी की शुरुवात है स्टार फास्ट बॉलर नसीम शाह के भाई उबैज शाति जो इस वक्त पाकिस्दा से आज उन्हें दुनिया का हर किर्कट फैंस जानता है लेकिन आज हम बात करेंगे नसीम शाह के भाई उबैज शाह की जो अपने भाई की तरह स्टार कौमी अंडर 19 किकट टीम के फास्ट बॉलर उबैज शाह ने अपनी शांदार कारकर्दगी से अपना सिक्का जमा दिया है जिसकी आई सी सी भी तारीफ करने पर मजबूर हो गई है आई सी सी ने उबैज शाह के एक इंटर्वियू की वीडियो क्लिप शेयर की और लिखा कि अपनी कारकर्दगी से थाबत कर दिया है कि वो अपने भाईयों से मुतासर हुए है आई सी सी की जानब से शेयर की गई वीडियो में उबैज शाह ने अपनी कहानी बियान की जो कुछ यू है मैं अपने घर में अपने भाईयों नसीम शाह और हुनैन शाह के साथ किरकट खेलता था जिस तरह बड़े शेहरों में बड़े खेल के मैदान होते हैं लेकिन उनके गाउं में वो सहुलियात मुश्र मेरी खुआश थी कि मैं अपने भाई नसीम शाह की तरह कौमी टीम की नुमेंदगी करूँ मैं भाई को देखकर सोचता था कि अगर ये कौमी टीम में खेल सकता है तो इन्शाला मैं भी एक बार जरूर खेलूगा उबैश शाह ने मजीद कहा कि एक दिन मैं नसीम शाह के सा कहा कि इस बच्चे को आपने मेरे हवाले करना है इसमें अपने भाई की तरह ठीलेंट है और यह भी खेल सकता है वाला मुझे कहा कि ठीक है आप खेलो लेकिन आपके पास सिर्फ एक साल का वक्त है एक साल में आपने कुछ किया तो ठीक ना किया तो फिर आप सिर्फ अपनी तालीम जारी रखेंगे लेकिन उसके तीन महीनु बाद अंडर 16 में सेलेक्ट हो गया मैं उसके अलावा मजीद बताते हैं कि जब मैं अकैडमी में खेलता था त पाकिस्तान अंडर 19 क्रिकेट टीम के बाउलिंग कोच जुनेद खान भी तारीफ किये बिना नहर है से बोले के पाकिस्तान में फास बोलिंग का बहुत टैलेंट है आप एक पथर उठाएंगे तो उसके नीचे से फास्ट बॉलर निकले जब आपके बड़े खिलते हैं तो और सीनिय फ्राड़ी तो उनकी हीडायत से हमें फैदा जब के हवाले से नसीम शावी कह चुके हैं कि उनके वासलाहित ए उनकी तारीव उनके घ्ल की वजह से की जाए मेरे नाम से नहीं सिसे जाने हिर नंद साम्वाओ युनायटेज ने तीननों भाइउं को अपनी टीम चामिल किया हुआ। उभाई साथ में नसीमन शाअ लिज सक एस भाए आप को इसलामवाब टेकर खिलाडी बनेंगे